गुद्धून फ्रेंड्स, स्टुरेंड्स, आज हम के मेन फोर और फेरस अमोनियम सिल्फेट के बीचेक रिडाउक्स टाइटर्शन करेंगें इस प्रक्टिकल के लिए जो एम कोता है वो है और आपको फेरस अमोनियम सिल्फेट का धिया जाएगा आपको यह बोला जाएगा कि आप परसेंटेश इतना है यह निकाल जिए अभी हमने इस प्राक्टिकल के लिए टेन ग्राम फैरासमुनियन सिल्फेट लिया है जिसे हम एक लिटर पानी में और रेडिंग स्टाउप सुलूशन को रूप में डिजॉल करके रख चुके हैं इसमें हम थोड़ा सा सल्फिरिक एसिड या हाइट्रोक्लोडिक एसिड डाल देते हैं विकॉज यह जो रेडॉक्स रेक्शन होती है यह एसिडिक मीडियम में होती है रेडॉक्स टाइट्रेशन के लिए हम लोगों ने केमेन फोर को भी कयार किया है मैंने यहाँ पर 1 by 30 नॉर्मल केमेन फोर प्रिपेर किया है 1.05 ग्राम केमेन फोर को एक लिटर पानी में डिजॉल करके आन थिए इस और शुलुशन सो लिट इस स्टार्ट फिर्स्ट फॉर्षाइं प्रोड प्रिश्ट करने के लिए कमेन फोर देना होगा दिवरेट में तो तो दूराट में के मेलों पूर हम लेते हैं मेरे पास यो बूराट है इन जनरल 30 ml का होता है लेकिन यहां पर 100 ml का बूराट हम लोगों की लेज में एवेलेबल हैं सो व्याइब प्रेटिकल दीजिस बूराट है कि और वेज पनेल का यूज करिए आप लोग जब भी सुलूशन करते हैं और जब आपका हंडर्ड एमल जो भी आपका मार्क है मेरे विवेट में दिया है को इसके बाद जितना भी यहां पर अब रेसे डिए इस पेस देखने आपको इसको भी आपको फिल करनी है तो सबसे पहले हैं कि अधर कि अधर कि अधर हुआ है हुआ है कि अधर में आपका से हाु जापको अधर कि अधर कि अरी कि अधर सब्सक्राइब अबाउट है कि इसे वास करना होगा क्योंकि हम यहां बड़ा इसमें केमेल को लेंगे कि अच्छाइब अब है अब है अब है अब अब कि कि चल्फेट जो कि च्रोंडाइब तयार करके रखाता वह मैं इसमें लेंगे मनें यह तो यह मेरे 10 ml की टीपेट है तो for sake of our calculation मैं 20 ml लिए तो 20 ml लेने के लिए मैं direct stop solution से ही सब कर लेता हूं otherwise इसको पहले आप एक नीकर में या छोटे class में लिजिए देन सब करना easy होता है लेकिन time की कमी के बारण में कि यहां पर जो मारक है इस मारक अश्वार के लिए इस मारक सब कर दो दो लेना होता है इस्टोंट्स आपके देखिए यह इस मारक सब दो एक डिए तैने में रोड़ी हो आज है कि जिसेजिद और अ कि यह जो ग्लास अपरेटर्स है जिसका मैं यूज करता हूं इस वाइवा के कॉस्चन होते हैं बेसिक लेबल पे एक्जामिनर बोलता है कि बताई आप तो कि यहां पर भी जो सुलूशन में ले लिया है उसको और यहां पर भी जो सुलूशन में ले लिया है उसको अलड़ी एरटाइट किया है इसमें कहीं कहीं दूसरा ट्रक्रिकल्स पर आप देखेंगे कि एक या दो एमेल एसिट डालते हैं लेकिन इस टाप सुलूशन में स्टार्टिंग में एसिट डाल दिया था यह रेडॉस रेक्शन असटिक में में होती है अब हम कि टाइट्रेशन स्टार्ट करेंगे टाइट्रेशन में क्या हो रहा है कि यह जो के में अपूर है के में अपूर आप देखिए डिस अब अब इसके वीचन जो के में अपूरा कलर हो अब इसके वीचन जो केमेश्ट्री हो केमेश्ट्री समझेट क्या है इसके केमेश्ट्री यह है कि जो नीचे फेरस है और उसके में लेकर होया है तो जैसे ही वह से अपरस के सॉलूषन है कि एक यह च्रैक्शन होती ही क्यों बान्सफर होता हुट है हम जाता है हो जाता है Ск doubts के अंदर जाता है कि मैंट्र विच्टान जर्फ करता है जब मेगनेज और लेता है तो क्या बनाता है एमेन फ्लस्टू और उट तरिया में प्लस तब तक चलती देंगी है सब्सक्ट च अब तक चलती डएंगी जब तक थाइब जो उपर से ड्रॉफ आएगा आएरन का जो ऊपर का आएरन का ड्रॉफ लोगो क्या होगा फिर हूपर का जो एमेन वोजब का ड्रॉफ है वह फिश्चन को पस्ट कर जाएगा कि थोड़ी रियक्शन को पास्ट कर देते हैं हम लोग नीचे वाइट टाइल या फिर वाइट पेपर इस वह रखते हैं ताकि कलर चेंजेस हमको समझ में आ जाए क्यांकि कलर डिसपियर जैसे ही बंद होगा तो सुलूशन आपका पेल कि बंद हो जाएगा जैसे ही अपका स्योषन हलका सअ लाइव निर्ल यह होता है कि कोop कि समय वह मिली एक्वेलंट उपर के द्रॉम ही उसके बाड़ाबर हो जाते हैं Pornical Flask में जब आरन का, ठेरस का, और केमेन फॉर दोनों के मेली इक्पलिन बराब हो जाते हैं उस इक्पल हो जाते हैं, That point is called end point और null point समझेंग वो शिक्स्टीन आराउंड आदीगी अब आप देखिए जो ड्रॉब है वो डिसापेर होना बंद हो रहा है जो रहा है द्रॉब ड्रॉब गेस अब कि अब ड्रॉब डिसापेर नहीं हो रहा है ये श्कुद्ट वे जो कलर में अब जो सलुशान में तो और उसमें डालता हूं तो वह क्या होंगे अब अपना छाइंच नहीं करेंगे क्यों नहीं चेंज करेंगे क्योंकि जितना इसमें 20 ml इतने मैं फेरस सुलूशन डाला था फेरस अंगें सुलूशन डाला तब आप पूरा क्या हो चुका है खतम हो चुका है फेरस is now completely converted into phaedic so now more electron is remaining अब जब electron ही नहीं बचेंगे तो क्या होगा color इसका क्या होगा अब क्या करते हैं हम जब तक रिडिंग लेते हैं इसकी तक की दो रिडिंग हमारी सामान नहीं आती क्योंकि दिस रिडिंग इस रिडिंग इन ट्राइल है यह रिडिंग हो सकता है जो तो 16.4 या 16.6 से इसके लिए हमको सेकंड इसको फेक क्या था लेना होगी तो फेकंड रिटिक लेने के लिए हमपिर से मैक्सिन करेंगे स्टाउक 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 से थोड़ा से किसमें इस टॉप सोलुशन से है है हुआ है है हुआ मैंने के मैंनों पूर लेंगे है है विद्धी हिल्पाफ फनेल हम ग्रॉट को अगें फिल करेंगे मेरा जो भीवेट है यह अंड़ेवल करते हैं पूरा प्रटिकल परफॉर्म कर देते हैं तो यह जो एक-डू ट्रॉप पनल की है वह भी क्या आपके एक्सेल्ट में काउं हो जाती है कि जब भी आप टाइशन स्टार्ट करें पनल को यहां से देखें पनल वहां से रिमूव होना चाहिए अब मैं क्या करूंगा 20 ml सुलूशन सब करेंगे हम फेरस का सेम एक्समेंट रिपिट करेंगे कि यह स्टेने विश्ट को बहुत बाद पीपेट से सलुशन सब करेंगे दिकत आती है तो उसका भी मैं आपको एक इजी टेक्निक बता देता हूं पीपेटग का यह जो नीचे का नुग है यह नीचे का नुग आप क्या करें जो भी आप Oatives Dire का स सबस्ट सर्द्रक सॗर मैं आप उसके तल पेश को रख देंगे तो क्या होगा नीचे अपर से यह नहीं होता है कि अगका सीन आक ऑतर वाद सुलूशन क्या होता है कि नीचे आज़ाता है जब भी फेरस अमने फिल्गड का प्रेक्टिकल कर रहा है आप बीकल का ढखकन लगाना बत बूलें और यह इच्छुट भी एरटाइट अदर्वाइस जो फेरस है वो फेरिक में कनोट जाता है अब हमने इसमें क्या किया है एक definite amount of फेरस अमने फिल्ग लिया है that is 20 ml with the help of this pipette अब हम क्या कर रहे है जब हम सेकन्ड रिडिंग लेंगे तो अब सेकन्ड रिडिंग के होगी वो ब्लैंड रिडिंग नहीं होगी हमें something 10 ml तक तो सुलूशन को इसे ही हम स्विट कर सकते हैं फिर्स रिडिंग हमारी जो आई थी 16.2 पे आई थी तो सेकन्ड रिडिंग भी मोर आगलेस 14 के आरंग आना चाहिए जब तक हमारा सुलूशन 14 अबल तक नहीं होगा जब तक तो रिडिंग आने के चांस के हम बहुत ही रिष्ट ह और देखें बिल्कुल थोड़ा मस्थी माइर अब देखें जितना भी के मिनोम फोगे में लेक्रां कर रहा है अपने आपको पुल्स कर रहा है आप मेगनेस प्रस्टो और नहीं हो रहा है मेगनेस अर्छ में कलर भी तो है तो हिर्ड दो होते हैं एस अल्सट आप पसा घई है अबने थोरा था ड्रोप ये इसको डार होगा उनको वहां देखना जब ये ड्रॉप डिसपीर होना बन्ध हो जाएका ब्रॉप डिसपीर होना तब बन्ध होगा जबकि उसे उल्यक्तौन नहीं मिलेंगे तुक क्यों क्योंकि पुरा की पुरा फेरस एफी फ्लस एक फ्लस्टू फ्लस्ट्री में कर्वर्ट हो चुका होगा वो क्या नियुक्त में मेजर करना है कि उपर के रिटिंग कहुं कितनी आगे ने देख सब्सक्राइब फ्लापास लागे हुँँए आगे शुक्ति करुंद नियुक्ति आगे उपर अभ्ल केले तो तो चुका बढ़े मृष्टा ने तरहां बंड़ाइए तो प्योंपान्वाट प्रेंगी नोच सेिट्टेंग नोच साहुं का मूंद अगें जो आपका पिंग कलर हो रहा है अगर आप इसको आगे करते हैं यह करने के जुरब नहीं है लेकिन आप आगे मूँ करते हैं तो आप देखेंगे यह जो केमें अपर का कलर है वो डिसपीर नहीं होगा इसका मतलब पूरा यहां पाद एफी प्रस्टू क्या होगा हो जितना आयलन लिया तो इसके लिए कितने के रिक्वार्मेंट वह यहां पर होता है कि पहले रिडिंग और दूसरे रिडिंग दो बार में सेम आजा है अगर यह 16.2 के जाके और यह 16 अगर यह 16 तो फिर हम फोर्ट रिडिंग लेना पड़ती है तो यह तो तक तक रिडिंग लेते हैं जब तक दो रिडिंग हमारी क्या हो शेम आजाएं एक सामान आजाएं ठीके अब जो है राथ है कि अ जो यह पार होया है तो के मअधा February कृते करते हैं तो क्लास में यह सकी हुआ है हुलो है